12 फरवरी होने वाले विधाननगर निकाय चुनाव में सबसे बड़े चेहरे और प्रबल उम्मीदवार तृणमूल से है Sabyasachi Dutta, जो पहले तृणमूल के थे, हाल ही में वो बीजेपी से फिर से तृणमूल में वापस आ चुके हैं। हम उनसे बात करने की चाहेंगे और साहब आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि चुनाव सर पर है तो तैयारी किस तरीके से चल रही है?
नमस्कार। देखिए, मैं इस क्षेत्र से छठवां बार खड़ा हुआ हूँ। पांच बार ये मेरा हुआ है और एक बार 2005 से 2010 महिला संरक्षण हो जाने से मेरी मिसेस खड़ी हुई थी। तो 27 साल मेरा हो चुका है। इस बार जीतने का बाद वो 32 साल हो जाएगा। तो 27 साल पहले मेरा उम्र था 27 साल, अभी चौवन। <laughs>
यानी हम जिससे मानते हैं कि बहुत ही उम्दा खिलाड़ी है राजनीति के, आप वो है। और आपसे जानने की कोशिश करेंगे फिलहाल जिस बात को लेकर बंगाल की राजनीति सराबोर है, kunal ghosh कहते हैं कि जो विरोधी दल नेता है यानी शुभेंदु अधिकारी, वो तृणमूल में वापस आना चाहते हैं। आप भी हाल ही में तृणमूल में वापस आए हैं, क्या टिप्पणी है आपको आपकी इस बात को लेकर?
देखिए, दूसरे दल के लिए मुझे बोलना उचित नहीं मैं समझता हूँ, लेकिन आप लोगों का मीडिया का जरिया और जो देख रहा हूँ, और पहले भी मैं उसमें रह चुका हूँ कुछ साल, दो साल, 2019 से 2021, तो मैं देखा हूँ कि बीजेपी पश्चिम बंगाल में तीन गुट में विभक्त है। एक आदि बीजेपी, एक नए बीजेपी और एक परिजाई बीजेपी। तो परिजाई बीजेपी हम लोग बोलते हैं जो परिजाई श्रमिक के तरह हम लोग हैं, परिजाई बीजेपी। आदि बीजेपी अभी शुभेंदु को तो सबसे ज़्यादा तकलीफ हमें जो लगता है दिलीप घोष से है कि शुभेंदु सोच रहा मैं अपना दखल लूं और दिलीप घोष, शांतन बोस वो लोग सोचते कि हमारे अपना दखल रहे। ये दखल का राजनीति उन लोगों का चल रहा है, वो लोग आपस में समझे। और मुझे जो लगता है शुभेंदु ने पिछले 10-12 साल में इतने ज़्यादा प्रशासन की क्षमता भोग किए हैं। शिशिर जेठू हम बोल, जेठ बोलते हैं, वो संसद बने हैं।
जी।
एक बार 2009 में ममता दी के आशीर्वाद लेके केंद्रीय मंत्री बने, अभी भी वो संसद है TMC के ही। शुभेंदु पहले संसद रहा हुआ TMC के तरफ से, बाद में विधायक बना 2011 से, मंत्री बना।
एक नहीं काफी दफ्तर उनके पास था। पार्टी का भी बहुत अहम जिला उनके पास था, मुर्शिदाबाद, मालदा, दिनाजपुर, नॉर्थ बंगाल काफ़ी डिस्ट्रिक्ट। शुभेंदु का छोटा भाई जो शुभेंदु से छोटा है दिव्येंदु, वो भी संसद बना।
जी।
फिर सौमेंदु कांथी का चेयरमैन बना। तो सब तो, और बाकी का तो पोस्ट बोलना शुरू करेंगे तो रात बीत जाएगा। हल्दिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन, तो डीडीए मतलब दीघा डेवलपमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन, तो कांथी कंटाई कोऑपरेटिव बैंक, तो फलाना फलाना फलाना। और आपको पहले भी जानकारी में होगा कि हल्दिया पोर्ट में मित्सुबिशी ना क्या इंडियन ऑयल काफ़ी मतलब विरोध कर रहे थे उस मतलब वही लेबर लेके, वो भी मतलब वन मैन शो था सभी ममता दी के आशीर्वाद से।
जी।
तो आज उनको घुटन से महसूस तो होना जायज़ है।
यानी आप कह रहे हैं कि Suvendu Adhikari बीजेपी में नाखुश है?
देखिए, घुटन से महसूस तो जायज़ है। अभी आप जिस मीडिया के बूम लेके घूम रहे, अभी आपको कोई पोर्टल चैनल में दे दे तो आप तो घुटन का महसूस होगा ही।
अच्छा, तो इसका कारण क्या है? बीजेपी की जो नेता है, आप कह रहे हैं कि दिलीप दिलीप घोष से उनका बैर है, क्या इस बात को लेकर क्या उनसी उन, उन्होंने तृणमूल से ये बात की है कि वो सरासर वो तृणमूल में वापस आ, आना चाहते हैं, या फिर तृणमूल की क्या इस पर राय रहेगी? क्या वो बाकी लेने में खुशी खुशी वो वापस ले लेंगे शुभेंदु को?
देखिए, लेना नहीं लेना वो तो ममता दी, अभिषेक वो लोग तैयार करेंगे, पार्थोदा है, बख्शीदा है, वो लोग तैयार करेंगे। और रहा बात, हर आदमी समझते हैं कि बंगाल में बीजेपी का कोई भविष्य नहीं है, तो बंगाल में बीजेपी में रहने का मतलब खुदकुशी करना। तो वो खुदकुशी करने में अभी आप चार तल्ला से मुझे अगर कूदने बोलिएगा तो मैं थोड़ी कूदने जाऊंगा।
ओके, ओके। तो Sabyasachi Dutta का यही बात के साथ जी जरूर जरूर।
एक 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 मिनट। पहले जब भी शुभेंदु तृणमूल में रहत, रहते थे, रहते समय जब भी कोई मतलब पब्लिक गैदरिंग में भाषण देते थे तो उसमें दस हजार से लाख आदमी का भीड़ होता था। अभी सौ आदमी जुगाड़ करने में उसके सर के बाल नोचा जा रहा है।
लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि जिस तरीके से अभिषेक बनर्जी ने हाल ही में उन्होंने ये भी कहा कि जो नेता, क्योंकि Suvendu Adhikari उन्होंने चुनाव के दौरान ममता बनर्जी को निशाना बनाया और तमाम जिस तरीके से उन्हें घेर कर रखे थे तमाम आरोप के साथ, क्या नहीं लगता कि ये व्यक्तिगत तौर पर भी उनके लिए ये हानिकारक था ममता बनर्जी के लिए? फिर ये जो आपसी जो रंजिश है उसको भुलाकर वापस लेना ठीक होगा पार्टी के लिए?
देखिए, पार्टी का डिसीजन तो मैं नहीं कह सकता हूँ, मैं तो पार्टी का एक कर्मी हूँ, मैं सैनिक हूँ। पार्टी का जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है, पॉलिसी मेकिंग बॉडी, वो लोग तैयार करेंगे। मैं सैनिक कभी डिसाइड नहीं करता कि उसको युद्ध में जाना है कि नहीं।
जी, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। यानी Sabyasachi Dutta के यही बयान के साथ बंगाल की राजनीति रोचक बनती है, क्योंकि देखने वाली बात होती है कि इसके जवाब में बीजेपी और खुद Suvendu Adhikari क्या कहते हैं। कैमरा पर्सन किरणजीत दास के साथ aaj tak के लिए ऋतिक, Kolkata से।